और साथी एके मिश्राजी है राजनेतिक विशलेश्चा का दोनों का भबब स्वागत है बात कर रहे हैं नेताओं के विबादित बयान देकर वोट पाने की नीती को लेकर क्या पार्टियों की तरस से नेताओं को रखा जाता है चुना जाता है और उनको छूट दी जाती है कि विबादित बयान दे ताकि कुछ तबके के वोट पार्टी हासिल कर सके एक है मिश्राजी इन बयानों से आखिर समाच को क्या फैदा होगा देश को क्या फैदा होगा चुनाओ के वक्त नेताओं को विकास की बात करना चाहिए अपने अपने रिपोर्ट कार्ट रखना चाहिए कि हमने कितना काम किया है लेकिन ऐसा नहीं कर रहा है रिपोर्ट कार्ड नहीं रख रहा है जबकि विबातित बयान देकर एक बार फिर से तुर्सी तक पहुंचने की इनकी बंच्छा होती है आसिफ आप डेड्रीमिंग की बात कर रहा हैं मतलब दो पहर में तारे देखना आप ये उमीद नहीं कर सकते हैं हमारी सारी पॉलेटिकल पार्टी और सारे नेताओं से और ये देश के लिए बड़े दुर्भागी की बात है इनकी पूरी पान साल में आप एक-एक नेताओं का एक-एक पार्टी का उठा के देख लीजिए विकास के मामले में कितने percent इन लोगों ने बात किया, इन लोगों ने debate की, इन लोगों ने कोई mad represent किया ज्यादा तर आप देखेंगे 70-75% इनका जो time होता है, इनका जो ultimate मुद्दा होता है वो ऐसे sensational मुद्दे होते हैं, जो कि human की life cycle, उसकी society या human के अपने individual जो उसकी thinking होती है उसे से बहुत correlated होते है, थोड़ा सा mechanism समझे कि polarization कैसे होता है, मैं थोड़ा technical detail में जाना चाहूँगा कि देखेंगे जब election आता है, या voter को अपने favor में, public को अपने favor में करने के लिए दो terminology होती है, political cues and trigger, political cues ये होता है, ऐसे बयान जो ये देते हैं, वो political cues का काम करते हैं और वो public में एक sensation पैदा करते हैं, उनका ध्यान आकरसल करते हैं, उसके बाद next step पे ये लोग क्या करते हैं, अपने campaign को चलाने के लिए कुछ ऐसे activities या ऐसे message देना या ऐसी activities घटनाय करना, ताकि वो voter जो इनकी तरफ attract हुए हैं, वो last में voting day के दिन, बूत पर जाकर के vote में convert हो, तो ये इनका एक procedure है, देखें मैं बार बार आसी बोलता हूँ, ये बड़ा technical चीज है, लोग बोलते हैं कि एक debate में मैं था, धर्म जो निजी मुद्दा है, लेकिन मैं बोलता हूँ, आप जड़ा खुली आँखों से देखिए, धर्म एक निजी मुद्दा नहीं है, पूरी दुनिया और especially हमारे देश में, धर्म एक सबसे ज़्यादा सामाजिक मुद्दा है, धर्म एक सबसे ज़्यादा सरकारी मुद्द है, क्लास बन से, जब आप पढ़ने जाते हो, तभी धर्म का डिक्लेरेशन होता है, एक है मिश्रा जी, अमरेका में भी अगर चुनाव होते हैं, वहाँ भी धर्म एक मुद्दा रहता है, नहीं मैं बोलता हूँ, धर्म सोसाइटी का एक बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है हुमन लाइफ का एक बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है, मैं तो बोलता हूँ, इस चीज को मान लेना चाहिए, देखे सारी पार्टियां बोलेंगी, धर्म एक निजी मुद्दा है, लेकिन सारी पार्टियां 90% देखोगे, अधिकांस उनकी पूरी कैंपेनिंग, वोटों क ग्रूवी करण और इसपेसली आज के डेट में केवल धर्म पर अवलंबित है, धर्म पर आधारित है, ये सारे जो बयान अभी आ रहे हैं, देखे, धर्म और जाति को, मैं बोलता हूँ, अगर दो चीजों को हटा देना, धर्म और जाति, तो भारत के राजनिताओं के पास ऐसा कुछ है ही नहीं उनके रिपोर्ट कार्ड में, जिसको क्यों वो दिखा सके और क्लेम कर सके कि इस मुद्वे पर आप हमें वोट दीजिए, एके मिश्रा जी, क्या धर्म और जाति के नाम पर राजनिती करना काफी जाधा आसान होता है, चुनाव परचार करना काफी आ होता है, वोटर भी जो है, वो भी तो एक human being है ना, और human being का सबसे ज़्यादा आस्था, सबसे ज़्यादा लगाओ जिन चीजों से होता है, जब आप उसके अंदर कोई sensation करते हैं, तो पूरा का पूरा उसको जगजोर के रख देता है उस आत्मी को, तो अगर किसी भी आत्म को किसी भी वोटर को activate आपको करना है, तो यह political party या किसी भी आत्मी को ऐसे मुद्दों को चुनिए, जो उसके लिए सबसे ज़्यादा sensitive मुद्दा है, अगर आप एक list बनाए सबसे ज़्यादा sensitive मुद्दा कौन सा है, तो जितनी historical चीजे हैं, जैसे देखिए सबसे पहले ध धर्म आया, धर्म बहुत पुरानी चीजे है, वो सबसे ज़्यादा sensation पैदा करने वाली चीजे है, उसके बाद जातिपाति की चीजे हैं, यह भी बहुत पुरानी चीजे है, उसके बाद आप यह देखिए, current affair में देखेंगे, तो ऐसी कौन सी चीजे है, जो वोटरों को य या, रोजगार का मुदा हो गया, income का मुदा हो गया, तो ऐसे ऐसे points को अगर आप classify करिए, तो पूरी एक list है, कि सबसे ज़्यादा primary level पे आदमी के अंदर sensation पैदा करने वाले, attraction पैदा करने वाले, first layer में कौन-कौन से मुद्दे हैं, या बाते होती है, second layer में कौन-कौन सी जाती है, depending की 0-10 के parameter पे देखें, तो highest से लेके lowest या, lowest से लेके highest तक, तो इस चीज का पूरा एक science है, classification होता है, और उसमें धर्म जाती पाती, ये सारे के सारे मुद्दे, number one position पे आते हैं, रास्ट्रीट की बात, nationalism की जो बात होती है, ये भी एक बहुत sensitive मुद्दा होता है, आप ये देखें, कभी war हो जाए आपके किसी पडोसी मुल्क या दुश्मन से, तो वो इतना sensational मुद्दा होता है, कि उस वक्त सारे लोग एक हो जाते हैं, psychology के हिसाब से अगर देखा जाए, तो definitely ये जो होता है, ये सबसे sensation वाले पैदा करने वाले मुद्दे होते हैं, और इन चीजों का प्रभाव मानों या वोटरों के मन मस्तिक्स पे बहुत तेजी से पड़ता है, और उनका जो movement होता है, जिसको आप vote shift बोलते हैं, एक खेमे से दूसरे खेमे में जाने के लिए ऐसे sensitive मुद्दों को यूज किया जाता है, क्योंकि उनका influence बहुत जबर्जस्त ह होता है, किसी भी आत्मी की psychology पे, बिल्कुल, तो कही ना कही धर्म को लेकर राजनितिक दल जो है, वो यहां राजनितिक रूटियां सेक रहा है, यानि कि हर चीज का इस्तिमाल करने की कुशिश की जा रही है, बिल्कुल, लोगों को समझना चाहिए, फिर आप बुन्यादी चीजों को लेकर क्यों लोग कहते हैं कि अस्पताल भी उनको अच्छे चाहिए, सडके भी उनको बढ़िया चाहिए, शिक्षा ब्यश्था बेतर होना चाहिए, सडके बढ़िया होना चाहिए, क्यों कि मिश्रा जी, जब आप धर्म और जाती के नाम पर वोट दे रहे हो, राजनितिक दल इसके नाम पर वोट मांग रहा है, तो फिर बुन्यादी काम होंगे नहीं, फिर उमीद क्यों कि आती है इसको लेकर, असिर देखिए, एक टर्म होता है, इसको बोलते है, इलूजन, होता क्या है, कि पब्लिक इनफेक्ट चाहती तो है, कि हमारे पास सडके ह हो, लेकिन सवाल यह होता है, कि अगर आप दो मुद्दों को, दो प्रॉब्लम को, एक कॉमन, हिसाब किताब तो लो, नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, देखे, यही होता है, आदमी, देखे, आप इसको, यह साइकोलजी का आगे, मतलब पॉलिटिकल साइकोलजी और पॉ मुद्दे ऐसे होते हैं, अगें, क्वेस्टन वही आता है, कि ऐसा कौन सी चीज या कौन सा मुद्दा है, जो मेरी साइकोलजी या वोटर की साइकोलजी को डीपर इंफ्लुएंस करता है, लोग वहाँ पे भूल जाते हैं, सड़क के मुद्दे इन सब चीज़ों को भूल यह एक वार की तरह होता है, जो इलेक्शन होता है, जहां पर कि साइकोलोजीकल और इमोशनल जो पोजिशनिंग इन लोगों की होती है, वो उनके निजी और इन सब चीज़ों पर इतना हावी हो जाती हैं वोटरों पर, कि वोटर जो जन्यून मुद्दे हैं, उनको भूल क की तरफ जुब जाते हैं, और यही रिजन है कि सबसे तेजी से अगर आपको वोट स्विंग कराना है, तो ऐसे जो मतलब मैंने आपको मुद्दो को सेलेक्ट करने था, जिस तरह से चुनाओ के वक्त कहा जाता है, आपने कहा कि घर के सामने सड़क तूटी है, खराब है यह अब चुनाओ के वक्त में, आप कहते हैं कि चुनाओ के वक्त में सड़क को लेकर मैं सवाल करूंगा, लेकिन नेता जी आके कह देते हैं कि आपका धर्म संकट में, अगर फला पार्टी जीत गई, तो धर्म संकट में आ जागा, ओज़ोगत इंसान सोचता है कि मैं सड़क आपको बताओं, मैंने बोला, human being का political behavior समझना जरूरी है, आपने दो मुद्दे लिए, टूटी हुई सड़क और धर्म, अब आपको देखना ये है कि इन दोनों में deeper influence, quick response, quick influence किसीज का होगा, मैंने आपको scientific reason भी बताया, कि अगर 0 to 10 के parameter पे मुद्दों को अगर देखेंग का glittery से कौन ज्यादा तेजी से influence करता है, तो जो मुद्दे, जो चीजे जितनी एतिहासिक और पुरानी हे वो उतनी ही डीपर influence करती है, धर्म एक सबसे पुराना मुद्दध है, सबसे पुराना fact है मानो इतिहास में, जब से मानो प्यदा हुआ है, सबता का जन्म हुआ है, देखे आसिफ मैं ये बोल रहा था अगर आप किसी साइकोलोजी के एक्सपर्ट से पूछेंगे तो आप उन चीजों को क्लासिफाई करिए कि जो आदमी को सबसे ज़्यादा इमोशनल और क्विक वे में जो है इंफ्लूएंस कर देते हैं यूमन बींग का अगर आप पॉलिटिकल बिहाईबियर की एनालिसिस कीजिए और एक स्केल बनाईए कि ऐसी कौन-कौन सी बाते हैं एक पैरामीटर बनाईए ऐसे कौन-कौन से मुद्दे होते हैं और उसको क्लासिफाई करना शुरू करिए कि सबसे ज़्यादा कौन सा मुद जानी है जैसे धर्म मैंने बोला यह आदमी के उद्भों के साथ सभ्यता के विकास के साथ वो उसको उसके साथ जुड़ा हुआ है और पीडी तर पीडी यह चीज़े ट्रांसफॉर्म होती रहती है हमारे हां कोई नया शिशू नया बच्चा पैदा होता है सबसे पहले उस से बहुत क्लोज एसोसियेटेड होता है और उसके किसी भी तरीके का दाग धबा या अटेक जरासा भी अगर हो या एक फियर फैक्टर भी दिखा दिया जाए कि भाई यह चीज तो खत्रे में है तो आदमी एकदम इमोशनल हो जाता है और उसका पूरा का पूरा आउट फील करता है इस चीज पर जरासा भी डेंट बर्दास नहीं करता या इमोशनल अपने आउट लुक से बाहर नहीं हो पाता है क्या एक मिश्रा जी राजनिती का इस्तर लगातार गरता जा रहा है क्या अब इस इस्तर तक पहुंच चुके हैं कि धर्म के नाम पर वो स दारे डाल लाएं राजनितिक दल देखे आसिफ मैं आपको बता हूँ अगर आप ग्लोबल प्रोस्पेक्टिव में इसको देखे ना तो इंडियन सब कॉंटिनेंट में अभी भी राजनीत का अस्तर वही है मतलब निम नस्तर आप मानिये यूरोपियन कंट्री यूएसे व यहां ऐसा आया था कि पोप वगरा चर्च वगरा को बोल दिया कि राज काज का जो मतलब राज का जो काम है इस्टेट का पहले वेस्टन कंट्री यूरोपियन उसमें देखेंगे तो वहां पे भी पोप का धर्म का बहुत जादा इंफ्लूएंस होता था तरो गवर्न करते श्री लंका पंगला डेस वगरा मिलाके जिनका कल्चर और हिस्टोरिकल ओर्जिन सब कुछ सेम है यहां पे चुकि यह एक थोड़ा सा ज्यादा ही भावना प्रदान देश है और यहां का आप सोसाइटी की डायवर्स्टी देखेंगे तो बहुत ज्यादा है डिफरेंट ड हिंदू धर्म में एक छोटा सा कुनबा है मतलब आप यह समझे उप धर्म है एक संप्रदाय है उसको कॉंग्रेस ने इलेक्शन के पहले साल पर शा महीने पहले डिक्लेर कर दिया कि हम जीतेंगे तो आपको एक विशेश उसका दरजा देंगे क्यों ताकि वो एक वोट बै हैं और आदालत में जो है मामले भी चल ला है इनके इनके हां कितने बड़े बड़े नेता परदान मंत्री तक जा रहे हैं यह सिर्फ धर राजीतिक पैदा उढ़ाने के लिए नहीं करते थे नहीं आसिप देखे मैं आपको बताओ धर्म कोई एक बुरी चीज नहीं है नही धर्म का उद्भो कब हुआ सिविलाइजेशन में जब आदमी असब्य था और जनसंख्या पढ़ने लगी तो कंट्रोल करने के लिए और ये बताने के लिए कि क्या नैतिक है क्या एनैतिक है हमें एक दूसरे के साथ कैसा रहना चाहिए हमारी लाइफ स्टाइल कैसी हो हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं यहीं सवाल यह है कि धर्म का दुरुपयोग हो रहा है राजनेताओं की तो आदत होती है कि हर चीज के लिए हर चीज का यूज अपने वाइदे के लिए करना है मैं एक एक्जाम्पिल दूँगा आपने बोला था कि राम मंदिर का मुद्दा जो है बीजेपी वाले बोल रहे हैं जी हम छोड़ेंगे नहीं धर्म में हमारी जो है आस्था है मैं यहां बोलना चाहता हूं आस्था है लेकिन क्या राम मंदिर को बनवाने की निस्था भी आपके अंदर है शायद नहीं है अगर होती आप यही चीज देखिए सोमनात कि शंदिर का पुणरिर łमान होना था आफ कॉंघरी से कानुन कर लू डिया कोई वल्वा कोई कुछ ऐसा नहीं हूआ राम कर लला के जो ताले खुले थे वो भी कॉंग्रेश के जमाने में खुले थे और बड़े आराम से हो गया कहीं कुछ नहीं हुआ होता ही है, squeeze करना, squeeze करने का मतलब यह जो politicians है, बादू से तेल निकाला, अगर कोई सीखे तो उसे सीखे, यह मुद्दे को अंतिम छर्दक उसको in cash करते हैं, वो कोई भी मुद्दा हो, धर्म का हो, जाति का हो, पात का, मैं बोलता हूँ, जितने धर्म गुरु हैं, आपने जो नाम लिये हैं, वो किसी भी धर्म के हो, चाहे वो जामा मस्जिद के इमाम सहाब हो, आप उनसे जरा यह पूछिए, कि धर्म का जो सही उपयोग है, आपने अपनी जिंदगी में कितनी बार किया, आप अपने personal सायदे क लिए यूज करते हो परसनल जब कोई मैटर होता है तो संसद में वो बिल वो कानून एक मिनिट के भीतर जो है पास हो जाता है जैसे सब चीजे हुई चार साल में सैखड़ो कानून बीजेपी ने या दूसरी गवर्मेंट ने भी तुरंद पास कर दिये किसी को पता नहीं चल आप सोमनाथ मंदिर की तरह जैसे कांग्रेस ने किया एक छोटा सा बिल लाइए हमेशा हमेशा के लिए इस लफड़े को खतम कर दीजिए लेकिन ये चलता रहेगा ये मुद्धा कहीं वहाँ चलेगा कहीं वहाँ चलेगा क्योंकि इससे सारी पार्टियों को किसी ने किसी देखें किवल बीजेपी को फैदा नहीं है अब राम मंदिर का अगर मुद्धा है तो दूसरी पार्टिया इसलिए भाई बाकी देपोर्टर हमारी तरफ आ जाओ राम मंदिर को बनाने में देखें सब बोलते हैं आस्था है लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ आपकी निस् आस्था जो है वो पॉलिटिक्स की तरफ है और आस्था वो धर्म की तरफ है तो आस्था और निस्था का ये बहुत अच्छा प्रेयोंग आप तेख सकते हैं और जिस तरीके से आभी कह रहे थे कि एक बीजेपी का ही फाइदा नहीं है उधर वाले कह रहे थे को हमने पूर ने जोड़ लगा रखे बनवा करके छोड़ेंगे और बनना कहीं कुछ नहीं है क्यों जिस दिन देश के अंदर से आसिप जी गाय का मुद्दा राम मंदीर का मुद्दा और जम्मु कस्मीर का मुद्दा खतम हो गया राजनेताओकिर दलालों की दुकाने बंद हो यह जो मुद्दे जवाब देने को हई नहीं आसे सब ने तो राज किया है यह मुद्दे जो है ना आप इनको ऑक्सिजन समझी है पॉल्टिक्स के लिए आप इनको लाइफलाइन समझी है मैंने आपको बोला इंडियन सब कॉंटिनेंट के किसी भी कंट्री में आप जाके देख लीजिए कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो एवर ग्रीन होते हैं जिनका किसी भी मौसम में प्रयोग किया जा सकता है और वो कभी असफल नहीं होते हैं और उन मुद्दों को मैंने गिनाया जो जितना पुराना यूमन बिहेवियर से रिलेटेड पुलेटिकल बिहेवियर से रिलेटेड जितनी पुरानी चीजे हैं आदमी के साथ जुड़ी हैं वो सबसे गंभीर सबसे सेंस्टिम मुद्दा होता है अचा अब इसमें सवाल यह होता है कि हम करे तो क्या करे देखिए या तो पुलेटिकल पार्टियां सुधर जाएं, उनके अंदर भगवान इतनी सद्बुद्धी दे दे कि वो इन चीजों को नकार दें, बोले कि भाई जो इस मुद्धे पर बात करेगा हमें करना नहीं है. अधिक करेगा हमें नावस्का टिवी अंडेट में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ आसिफ खान. इसे बीजेपी की चुनावी रणनीती कहें, या अपने नेताओं के बेलगाम बयान पर रोक लगाने में नाकामी. इन दोनों बीजेपी के कुछ नेताओं के विवादित, भरकाओं और अनाप्षणा बयान ने उत्तर प्रदेश के स्यासी महल को घर्मा कर रग दिया. अक्सर ऐसा देखा गया है कि जब जब चुनाव करीब आता है, बीजेपी अपने हिंदुवादी एजंडों को लेकर सक्री हो जाती है और कोई ना कोई शगूपा छोड़ देती है. इस बार बीजेपी की फाइब रांड नेता साद्वी प्रांची के विवादित बयान से स्यासी हलकों में हरका मजग गया. प्रांची ने क्या कहा है, यह आपको हम आगे बताएंगे. दरसल बीजेपी डेता साधी प्राची का नाम राम मंदिर को लेकर विवाधित बयान देने को लेकर लगातार सामने आता है इस बार राम मंदिर का राग अलापना अनयास नहीं हो सका सवाल है कि क्या बीजेपी वोटरों को फिर अपने चुनावी चक्रिवी में फसाना चाहती है साधी प्राची ने कहा कि हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कोई नहीं है जो राम मंदिर बनने से रोक पाए राम मंदिर बनेगा आयोध्य में बनेगा संसार की कोई ताकत इसको रोक नहीं पाएगी अब इस बयान को आप क्या कहेंगे क्या साधी प्राची का ये बयान भरकाओ नहीं है साधवी का इशारा साफ है सवाल ही है कि क्या बीजेपी टाकत के बल पर राम मंदिर का निर्मान कराएगी अगर बीजेपी ऐसा करती तो शायद चार साल में कर देती लेकिन बीजेपी की शायद मंचा ये नहीं है उसको लेकर फिर मन्चा पर सवाल खुड़े होते हैं साधवी ने सिर्फ इतना ही नहीं कहा उन्हें तो पहले राहुल गांदी को लेकर भी निशाना साधा उन्होंने भूंदू बताया और कहा कि वो कभी परधान मंत्री नहीं बन सकते अब सवाल है क्या साधवी प्राची टैक करेंगी कि कौन प्रधान मंत्री बन सकता है और कौन नहीं राहुल गांदी देश के एक बड़े पार्टी के ध्यक्ष है उनके बारे में इस तरह अभद्र टिप्डी करना ये कहा तक सही है यहीं नहीं साधी प्राची ने मुख्रमंत्री योगी आधितनात के टोपी ना पहनने को लेकर कहा कि मैं एक बात पूरी हिंदिस्तान के मलानाओं से पूछना चाहती हूँ कि क्या इनके खुदा, इनके पैगंबर, भगवा पगड़ी पहनते थे तो क्या अब ये टोपी दूसरे समुदाय के लोग क्यू पहने सवाल है कि क्या लोगसवा चुनाओं से पहले भगवा करण की तैयारी में है संग और बीजेपी विपक्ष का मानना है कि लोगसवा चुनाओं में वोटों के धुर्वी करण को टारगेट करते हुए ऐसे बयान दिये जाते हैं ये पूरी तरह से सुनियोजित होता है सवाल ये भी है क्या बीजेपी पूरी तरह से चुनाओं में आ चुकी है साधी प्राची ने तो लग जिहाद का भी मुद्दा उठाया है यानि कि पूरी तरह से हिंदू वोट बैंक की गोल बंदी की और संकेत दिख रहा है आखिर लोग सवा चुनाओं के पहले बीजेपी नेताओं के विबादित और भड़काओं बयान क्यों आने लगते हैं आखिर साधी प्राची राम मंदिर मुद्दय को हवा कूदे रही है इसी पर आज हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है क्या चुनाओं के वक्त बयान बाजी करके वोटों का धुर्वी करण किया जाता है क्या आमजनता अब ये कुछ सब कुछ जो है वो समख चुकी है और सिर्फ ऐसा नहीं कि बीजेपी नेताओं की तरफ से ही वैयान आते हैं बयान समाचवादी पार्टी की नेता की तरफ से भी आते हैं, कॉंग्रेस की तरफ से भी आते हैं और बियस्पी भी आम लोग को डरा के वोट हासिल करना चाहती है अब सवाल यह है कि भारत की राजनीती क्या सिर्फ डरा कर चल लही है चल यह चर्चा सिर्फ करने से पहले आपको सुनाते हैं साधी प्राची के विवादित बोल राउल गांधी तो बोंदू है, ऐसे बोंदू का नंबर कभी जिन्दगी में नहीं पड़ पाएगा राउल गांधी को बलकि सला देती हूँ, सोनिया गांधी को सला देती हूँ, जल्दी से जल्दी क्योंकि यह यूवार नहीं रहे अब राउल गांधी, इनकी जल्दी से जल्दी शादी की जाए और अपनी ग्रस्ती बसा करके उसमें मस्त रहे परधान मंत्री जिंदगी में नहीं बन पाएंगी राउलगा इंदुस्तान के जो सेकुलर वादी लककड भग्ये हैं वो सब इकठे हो गए किसी तरह राम मंदिर ना बनाया जाए क्योंकि राम मंदिर बनेगा तो राम राज आएगा और राम राज आएगा तो ये लककड भग्ये नहीं चाहते कि हिंदुस्तान में राम राज आए लेकिन रहिवा तो राम मंदिर की हिंदुस्तान के अंदर किसी ने अपनी मा का दूद नहीं पिया जो राम मंदिर को रोक पाए राम मंदिर बनेगा अयोध्या में बनेगा संसार की कोई ताकत रोक नहीं पाए वैसे अभी केंद्र सरकार से भी मैं अनुरोध करती हूँ और मैं जल्दी से जल्दी परियास करूँगी कि देश के परदान मंतरी जी से मिलकर के ये निवेदन करूँगी कि कोट के माध्यम से अगर फैसला हिंदो के पक्ष में राम मंदिर के पक्ष में आने की उमेद है या नहीं वो तो वो जाने कोट जाने कोट का फैसला है कोट का हम सम्मान करते हैं लेकिन परदान मंतरी जी से मैं निवेदन करूँगी कि जैसे सोमनात मंदिर के लिए कानून बनाएगा था, वैसे ही राम मंदिर के लिए भी संसद में कानून बना करके हिंदुस्तान के अंदर राम मंदिर का भव्य निर्मान हो, राम मंदिर बने, उसके लिए प्रियास के योगी जी का बहुत अच्छा फैसला और मैं एक बात पूछना चाहते हैं इंदुस्तान के मोलानाओं को क्या इनका खुदा क्या इनका पैगंबर भगवा पगड़ी पहनते थे जो ये मोदी जी के लिए प्रैसर करते है योगी जी पर दबाव डालते है कि जालीदार टोपी पहने आखिर क्यों जालीदार टोपी पहने क्यों ये जब एक परधान मंतरी को दबाव दे सकते हैं मुख्य मंतरी को ये दबाव दे सकते हैं इसका मतलब साफ साफ रास्ता है साब साब बात है कि हिंदुस्तान के अंदर क्या व्यक्तिगत स्वेतंतरता देश के मुख्यमंतरी को नहीं है और देश के मुख्यमंतरी को पर भी दबाव डाल रहे हैं कि जालिदार टोपी पहने क्यों पहने किसलिए पहननी चाहिए ये बहुत अच्छा निर्ने रहा और मैं मोलानाओं से पूछना चाहती हूँ क्या ये तिलक लगाने के लिए तैयार है चाहे वो आजम खान है या ओबेसी है या फिर गुलाम नभी आजाद है ये तिलक लगाने के लिए तैयार है ये हमारे मंदिर में आरती करने के लिए तै आजय तरहरें तबहुत कुल यह सुखम को हैं हिंदु टाताना है तो तब भूरत फोलीध सब्सक्राइब थीट चलता श्रह प्रॉप्षरा अधास इसे हिंदुस्तान को हिंदुराष्ट बढाने की और उसकी ज़रुत ने हिंदुराष्ट है हिंदुराष्ट रहेगा यह बहुत अच्छा नेनरहा सरकार का दूसरी बात आतंक्यों को चुन-चुन करके मारना चाहिए एक एक आतंकवादी जो काश्मीर का माहौल खराब कर रहे हैं और पाकिस्तान के साथ में आरपार की एक बार हो जानी चाहिए जब तक पाकिस्तान के साथ आरपारकी नहीं होगी क्योंकि लात्तो के भूत कभी बात्तों से नहीं मानते इसलिए आरपारकी होनी बहुत जरुटा थेकी मैं कई बार कहे चुकी और काफी दिनों से मैं परियास कर रही हूँ कि लोगों की समझ में आ जाए हिंदु अपनी बेटियों को संसकारित करने का काम करें लव जिहाद आज से नहीं यह तो कहीं बर्सों से फैल रहा है समाजवादी पार्टी के जो नेता होते थे आज मखान इसको बढ़ावा दे रहे थी और आज वो इतना बढ़ा हो गया कि मुझे भी पता चला है बरेली के अंदर दो-दो केस सामने आए जिनको के अपने प्रेम जाल में फसा करके गोमांस खिलाएगा मैं कोसिस करूँगी आज उन परिवारों से मिलूँगी उन बच्चियों से साद्वी पराची विवादित बयान को लेकर जानी जाती है गर फिर से विवादित बयान दिया लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कि कुछ नेताओं की पहचान विवादित बयान से होती है लेकिन वक्त को लेकर सवाल उठते हैं कि आखिर चुनाओ के वक्त ही ऐसे बैयान क्यों दिये जाते हैं क्या सोची समझी ये राजनितिक साजिश होती है कि चुनाओ के वक्त में इस तरह के बयान दिये जाए और वोटों का धुर्वी करण किया जाए क्या ये भी बयान उसी से जोड़ कर देखा जा रहा है राजीव जी क्या एक जिस तरह से हम जुक्र कर रहा है एक बड़ा आसान रास्ता राजनितिक दुलों को यहां मिल गया है और उसी के नाम पर यह राजनिती कर रहा है अब सवाल इस बात को लेकर राजीव जी आज के दौर में भी धर्म जाती को लेकर अगर यहां पर चुनाव पुर्चार किया जा रहा है और चुनाव हो रहे तो विकास कौन कहा होगा कौन करेगा विकास आज कितने पीछे पड पर बोट आसानी से प्राथ किया जा सकता है, तो वो विकास करने की बजाए दूसरे मुद्धोपे, जिस पर बोट आसानी से मिल सकता है, उस पर लाइन लगा ली कि इस तरीके की भावना भड़काओ, ताकि वो तो का पोलर जैजिसन हो सके, जिस तरीके की अभी में एक ताज तुजात आलम साथ, गाजियाबाद सें, बीजेपी विधायत जो अपने आपको हिंदू अर्दे समराच बचाते हैं, नंभी किसोर गुजर, वो जाते हैं, वो ओरंग जेब के घर जाते हैं, और अखबार में ख़बर चैपी थी, कि ओरंग जेब खान जो है, वो गुजर विरादरी से थे, आप क्या एक सैनिक को, जो सैनिक सहीद हो गया, उसको पहले धरम मेरे फिर जाती में बाणते हैं, क्या वो देश के सैनिक नहीं थे, दूसरी बात, दोनों ही व्यक्ति आतन की घटना में सहीद हुए थे, एक औरंग जेब साब, एक सुजात साब, आप सु इस वर उनकी आत्मा को शांती दे, दोनों देश के लिए सहीद हुए, मगर बीजेपी का एक विधायक, शिर्फ इसलिए औरंग जेब साब के घर जाता है, कि वो एक सैनिक होने के साथ साथ, वो गोजर विरादरी से थे, और शुजात आलम के साथ, आप के याद, इसलिए घर नहीं जाता, कि वो सिर्फ मुस्लिम थे, ये बहुत घटिया राजनिती का एक्जांपल है, लेकि लोगों को इस बात को समझा चाहिए, राजी जी, जिस तरह से बयान आया, चुनाओ करीब में है, अब क्या माना जाकि चुनाओ को लेकर, वोटों के धुर्वी करनों को लेकर क्या इस तरह के भयान दी जा रहे हैं? जिस तरीके के नेतापाल लगे हैं, जब चुनाओी मावल आता है, तो वो कटरता की बात करके, एक समुदाय को, अपने अपने समुदाय को, या जो उनका वोट बेंक का जो एक सिंडिकेट है, उसको अपने तरह अगर साजित करते हैं, अब देखिए, काइदे में तो जब मामला राम मंदिर का माननिय सर्वोच नियाले में विचारा धीन है, अपने देखा होगा, और ये कानूनी पहलू भी है, कि जिस मामले में, कोई भी मामला कोट में विचारा धीन हो, उसमें कोई भी किरिया परतिकिरिया नेता पत्रकार किसी को को ये भिकार नहीं है करनेग अगर सारी चीज आप ही के तरीके से चलेंगी तो फिर मान्य नियाले की ज़रूत कहां रहे गई आप खतम कर दिए आपके पास संसर भी है विधायक भी है लोग साब भी अपर यह का जाता कि अपर यह कहते हैं कि मंदिर महीं बनेगा अराल में पनेगा किसी की ताकत नहीं है इसका मतलब आपको न्याई को वेश्था पर वरोसा नहीं है और आप इको भरोसा नहीं है आप इतने उतावले क्यों औरे भई नीड़ा आने दीजिए चुनाव आ गया तो फिर राममंदिर अपने लगे आसिप जी अटल विहारी वाजपेई जी की सरकार आई थी राममंदिर के मुद्देप आई सरकार गई राममंदिर का मुद्दा बोले सरकार खतम फिर दुबारा यह फिर राममंदिर और हिंदुतु के मुद्देप आई पांच साल में ऐसा कोई बीजेपी के पास ऐसी उपलब भी नहीं है जो बता करके यह कहा जा सके कि हमने यह किया है जनता के हित के लिए अब हमें दुबारा चुनिए अब फिर वह जब मुकस्मीर राममंदिर हिंदुतु का मुद्दा सर उठाने लगा है जो जिस महभूबा मुप्ति को आतंकियों की सरगना और आतंकियों की सहयोगी बताते थे आपने तीन-चार साल उनके साथ सरकार चला ली अब जब चुनाव कैसा मैं आ गया तो आपने उनसे कह दिय लोगों को लेकर समझ लेना चाहिए कि अगर चुनाव के वक्त ही बयानबाजी की जा रहे है तो इसका मकसद क्या हो सकता है यह सिर्फ वोटों की राजमीती है यहाँ पर बाट कर और वोट पाना सिर्फ एक ही मकसद है राजमीती दलों का वाक्ते छोड़े से ब्रेक का जल्दा आज़े रहे हैं सांसद अब इसको लेकर बयान देने लगे साधी प्राची का ताजा बयान आया कि वही पर मंदिर बनेगा जब भी लेकिन हम लोग सुप्रीम कोट के आदेव से बनेवे हैं और सुप्रीम कोट के न्यायले के अस्तरगत जो भी निर्ड़े आएगा उसके अनुरू बाटे जन्ता पार्टी मंदिर का निर्मान करेगी आप सुप्रीम कोट के फैसले का इंतिजार कर रहे हैं और उसी के अनुरूप आप बनाएंगे तो फिर बयान क्यूं दे रहे हैं इसका मतलब यह कि फैसला कुछ भी आयक करना वही है जो मन में है अधा कुछ नहीं है बाटे जन्ता पार्टी में कभी भी कानूं का उलंदन नहीं किया है और हम सुप्रीम कोट को जो फैक्स हैं और इस तरह के अजोध्या राम की जनम भूमी है और वहां पर यह तेहांसी रूप से यह प्रूब हो चुका है कि वो राम जनम भूमी है और बहुत तेजी से अब इसकी हेरीन होने वाली है और सुप्रीम कोट खाली यह है कि किस तरह से निर्माण किस तरह से होना है तो यह बादे जंतापाती के प्राइम उसमें है और बिल्कुल मंदिर का निर्माण होगा चलिए बाबा शुप्रिया रजनी कुकुरेती जी सवाल इस बात को लेकर है मन्शा पर सवाल तब खड़े होते जग चुनाव के वक्त इस तरह के बयान आते हैं और चार साल तक इसका जिक्र तक नहीं होता है राजीव जी क्या आप देख रहे हैं कि ताकत को पाने के लिए स संत्री के दर्जा दे दिया गया और राजनितिक दल जो है वो धर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं क्या दोनों यह यह दूसरे का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकत पाने के लिए बिलकुल देख आसिप जी मैं एक सीज बता दूम दर्शकों को भी बताना चाहूंगा पहले राजा इसका जीता जागता उधारन है। जब कलिंग का यूद हुआ था, कितने लोग गुमारे गए थे, कितने सैनिक और कितने जलता और गेते, तो उसने प्राश्चित किया, और उसने सब कुछ राजपाथ त्याग करके, और वो ज्यान की योग की प्राप्ति में चले गए। उन राजनिती में जा रहे हैं, मंत्री बनने में राजनिती का पड़ा रहे हैं। देखिए, पहले राजपाथ से जो कुछ गल्ती या जाने जाने में कुछ हो जाता था, उसके प्राश्चित के लिए धार्मी के रास्ता अपनाते थे। अब जो धार, धरम के रह पर चलके, ज अब लोगों के में नामगिना हूँ, आप भी जानते हैं, देश की जनता यू जानती हैं। अब लोग धरम को छोड़के हैं, राजनिती की तरफ जा रहे हैं। आखिर देश किस तरफ जा रहा है। दूसरी बात धरम गुर्वों को धरम का परचार करना चाहिए, ना की रा पैसा लेकर के और फत्वा जारी करते हैं, इस पालिटी को बोठ दीजिए, इसको ना दीजिए। कभी सापा के फेवर में कहते हैं, कभी कांग्रेस के फेवर में कहते हैं, क्यों भाई? आप किसी धरम के ठेकेदार हो क्या? एक तरब मताधिकार, व्यक्तिका सवतंत्र अध आप कुछ चंद पैसों के लिए देश के नेताओं की दलाली करने हैं, अपनी कोम की अपने धरम को बेचने हैं, ऐसी धार्मिक और इतनी पाक साफ पोश्ट पे बैठके इस तरीके की गंदी हरकत माफी के काबिन नहीं है, ना कुरान में जगे हैं, ना इसलाम में जगे हैं हिंदू धरम के जो ठेकेदार भी इस तरीके के कारिये कर रहे हैं, उसके लिए भी कहीं किसी धरम नहीं जगे नहीं है। जग चुनाओ आता है तो वो डराते हैं, कि देखिए या तो हाली बीजेपी नहीं है, समाजवादी पार्टी के निताखुदे को कहते कि अगर बीजेपी जीद गई तो यहां से जाना पड़ेगा आपको विसराफ आने तो दीजे, बीजेपी के लोग कहते हैं, कि आप हमे अगर बीजेपी आगई तो यह देश तुमारे लिए सुरक्षित नहीं रहेगा, और यहां इमर्जेंसी लगा दी जाएगी, यह कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, सारी पार्टिय मिलके मुसल्मानों को डटराती हैं, कुछ पार्टिय मिलकर के दलीतों को ड़रात दलीत समाज साती है, दलीत समाज का नेतर तोगी करती है, आज परदेश में दलीतों की हालत किसी से छोपी नहीं है, रामविलास पासुमान है, दलीत समाज साते हैं, बिहार में दलीतों की हालत किसी से छोपी नहीं है, अजीत सिंग है, जाटों के छेतर साते हैं, जाटनेत है जाटो की हालत क्या है किसी सच्छुपी नहीं है सिर्फ जाती और धरम के नाम पर वोटरों को अपने समाज के लोगों को बहलाय फुसलाय जाता बर्गलाय जाता असी पुष्का दूसरे पहलू पर भी हम जाना पड़ेगा जब नेता अपनी पार्टी से ठिकट मांगते है अपना भाइड़ यह पर जैंट करते हैं अपने पार्टी को कि मुझे सठ तमस्षी समाघ के लोगों कि मेरे जाती विस्एẩंट 이제 मिलेंके तावी मैं जीत जाऊंगा इसी तरीके काफ़े का टीकट बटवारा होता है टिकट बटवारे के बाद जब नेता जाता है तो कहीं व काहीं पर एपनी द्रिख आता है इधा है कहीं अपने जाती की कि यार इसकी पारिटि तो अच्छी है मगर आदमी अच्छा नहीं है कि चलो आदमी को छोड़ो आद Wesok शोट्रा एक और denge SAP मदुफपट ज़ुड है प्रवक्त भीजा फट का हैमारे साथ पूरा स्वास ब्यक्ति किया है पूरा हमारी मानिये सुप्रीम कोड पूरा हमें पूरे तत्त प्रमानों के आधार पर जो भी एतिहासिक प्रमान निले हैं उनके आधार पर ये कहा है करोड का फैसला मानन नहीं होगा अपको मदू भट जी क्या कोट का फैसला मानने नहीं होगा तो फिर बयान यह आना चाहिए ना कि कोट का जो भी फैसला होगा वो मानने होगा कोट जो कहेगा हम उसको मानेंगे यह बयान आना चाहिए मदू भट जी धर्म पर आस्था सबकी है लेकिन सविधान पर लोक तंत्र पर इस पर भी आस्था होना चाहिए मदू भट जी क्या जिसका मामला कोट में चला है क्या उसको लेकर बयान देना चाहिए वह भी एक सांसद्द को वह भी एक जनप्रतिनीदी को देखे अपनी आस्था अपनी सथा अपनी जो भावता है क्या आस्था कोट के ऊपर नहीं है क्या आस्था लोकतंत्र के ऊपर नहीं है क्या सविधान के ऊपर नहीं इस पर भी आस्था होना चाहि क्या महौल खराब करना चाहिए या फिर यह वोटों के धुर्वी करण लिए सब कुछ होता है मदू बढ़्जी पूजा करने का सवाल पूजा की बात कहां से आ गई मदू बढ़्जी मेरा सवाल यह एकुछ है कि मादूबढ़्जी क्या सविधान ने क्या इतनी इजाजत दी है कि कोट में जो मामला चला में उसको लेकर इस तरह का बेहान के काम वह ऊगई होगा इसका मतलब कि अपकिया इसका मतलब कोट का फैसला पिर अलग है कि काम होने हो ना फिर को क्यों वहाँ पर मामला है अगर हर हिंदू और हर कोई भी रड़ अपनी आस्था को जैस्ट करना चाहता है तो उसमें यह बाट कहां से आगे कि कोट का मानेंगे और कोट का मानेंगे या नहीं मानेंगे लेकिन मदू भट जी मदू भट जी क्या मदू भट जी भारत के लोग चाहते कि मंदिर बने वही पर बने हिंदू मुसलिम सब चाहते हैं कि मंदिर वहाँ पर बने यह आस्था का मामला है क्या राजनितिक डल क्या इस काम को होने नहीं दे रहे हैं क्या इस मुद्दे को खत्म नहीं होने दे रहे हैं अब तो यह कहने लगे हैं भारत के लोग विए हम अखरी वही कह रहे हैं कि जब बात यह आई तो हमने जिसमे तच्छे दिये हैं अगर आप लोग जाना चाहते हैं हमने सारे तच्छे परमान के साथ उहां पर अपने सारे दुस्तावेग भी रख दी मत यह बनता है मंदिर वहीं पर बनना चाहिए तो इसमें बिल्कुल सब्सक्राव तरण संभाव हम तो यह कहते हैं मदू भट जी मेरा सवाल यह था क्या राजनितिक डल खुद ही मंदिर बनने में रोडा बने भी हैं क्योंकि एक दल अगर अपने घोशना पत्र में शामिल कर ले के मंदिर हम बनवाएंगे तो फिर दूसरा राजनितिक डल जो है वो कोशिश करता कि ना बने किकि इनके घोशना पत्र में शामिल है, वो सयोग इस बात को लेकर नहीं करता है, अगर बन गया तो यह होगा कि इस पार्टी ने मंदिर बनवा दिया, इनके घोशना पत्र में था, उसका फाइदा वोठा सकते हैं, इसनी दूसरी पार्टी उसका विरोध गरती है. देखिए ये बहुत कि देखिए जूतरे अन्य डलों ने इसको एक जवर्दस्ती का राजमिती करने का जो करोड़ों की जो सरधालूओं की जो भारतवासियों की जुआ है उसको उसको च्छती पहुंचाने का काम किया है मैं तो हर किसी हर किसी क्यूंकि हमारे पास हर भर्म के सब्सक्राइब है और अगर अगर आप चाह रहे हैं अगर आप चाह रहे हैं कि आस्था के हिसाब से मंदिर बन जाए और आपने लोकसभा चुनाव में वाइदा भी किया था और आपने ये भी कहा था कि कि हम कानून बनाएंगे अगर पूल बहुमत की सरकार बन गई क्यों नहीं कानून बना रहे हैं आप क्या आप खुद नहीं चाहते के मंदिर बने कि अपने कहां आप कानून बना रहे हैं पूल बहुमत की सरकार आप की अप 4 साल निकल गए अब चुनाव का वक्त है फिर से आप वही रागल आप रहें देखें आप वक्ष का इंतिजार कर लिया देश के लोग चार हैं किस समस्या का समधान हो जा लेकिन होने नहीं दे रहे हैं राजनेतिक दल मदू भड़ जी ऐसे नेता जो कहते हैं कि मुसलमानों के लिए जगा पाकिस्तान है हिंद्यों की जगा है हिंदुस्तान है और मंदिर महां बनकर ही रहेगा और कुछ आपके नेता कहते हैं कि एक बलिदान और देना पड़ेगा इसके मतलब क्या इस तरह का बयान देके ये नेता लोग जो है ये खुद नहीं चाहते कि ये बने ये मुद्दा खत्म हो जबके सारे धर्म के सारे जाती के लोग सब चाहते कि बन जाए मंदिर सब यहीं चाहते हैं जी जी बिल्कुल आपने सब्सक्राइब कि हम उसी तरीके से हम चाहते हैं कि जो हिंदुस्तान में जो पैदा हुआ है वो यहीं का नादरिक है उसको सारे मौलिक अभिकार हैं और और हर किसी को अपने धर्म और अपनी जाती अपने पन अपने संपदाई के अनुसार अपन हिंदुस्तान हिंदुस्तान हिंदुओं के लिए पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए वो लोग जो अपने धर्म जो अपने देश पर आस्था रख रहे थे जिनको अपनी मिटी से प्यार था क्या आप अपना अब मान कर रहा है उनका अगर इस तरह के बयान आ रहा है तो फिर आपकी तरफ से पाटी की तरफ से क्यों नहीं हो रहा है कहा कारवाई होती है तो शायद इस समस्या का समाधान हो जाए, शुक्रिया, मदू जी हमसे बाचीत करने के लिए, राजीत जी, क्या ये सुनियोजित होता है, अगर राजीतिक दल ऐसे बयानबाजी जो कर रहा, उसको उपर कारवाई करें, तो शायद कोई बयान ही ना दे, नहीं तो संगठन उन निती बना करके इस तरीके के नेता को आगे किया जाता, विचारदारा संगठन की होती, सब्द संगठन के होते हैं, बोल नेता जी के होते हैं, दूसरी बात, अभी कई बार इस बात का जिकराया, और लोग कहते हैं कि राम मंदिर जो बनना है, उसको मुस्लिम नहीं बनने देरेर महां हक जता रहे हैं, बाबरी मस्चिद पर, दूसरी बात यह है, कांग्रेस के जो नेता गए थे, कपिल सिबल, सुप्रीम कोट में, के मंदिर की सुनवाई दो हजार उन्नीस में की जाए, क्या वो कोई राम मंदिर का विरोध करने मुसल्मान गए थी, क्या, राम म मुसलिमों से जादे तो हिंदू कर रहे हैं, दूसरी बात अभी मैं साध्वी प्राची का भ्यान सुनना हूँ, साध्वी प्राची ने का हिंदूस्तान हिंदूों के लिए था और पाकिस्तान मुसल्मानों के लिए था, आपकी पार्टी में दो महामहीम बैठें, का जनम ही मुसल्मानों के लिए हुआ, हिंदूस्तान में सिर्फ हिंदू ही रहेगा, आप भेजिए ना अपने दोनों नेताव को, जो नहीं भेजते, आसिप जी विकास का मुद्दा नहीं है, देश को आगे बढ़ाने का एजेंडा नहीं है, एजेंडा है किस तरीके से हि समसान और कब्रिस्तान में बाट करके वही जीत और वोट वाइड हासिल किया जा सके, सत्ता बचाई जा सके, एक ना पर बताता हूँ, एक पिक्चर आई थी, लव के लिए कुछ भी करेगा, राजीनिती में एक इस्टेंट चल गया है, कि सत्ता के लिए कुछ भी करेंगे, जाए हिंदु मरे मुसल्मान, बुड़ा मरे जवान, इन नेताओ को सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी प्यारी है, अपनी सत्ता प्यारी है, नीती नियत साफ होती है राजीव जी, तो फिर चुनाओ के वक्त ही क्यों जिक्र होता, कम से कम आम लोग को इस समझ लेना चार साल के बाद ही इसका जिक्र क्यों हो रहा है, क्यों चुना के वक्त ही कबरा, कबरिस्तान और शम्शान याद आते, मंदिर मस्जित याद आते, ये समझना जागरुक होना देश के लोग के लिए बहुत जुरूरी है, आसिफ जी, एक कावत है के सुनो सबकी करो अपने तो भई फिर मान्य नाले के आदेश का सम्मान कहा हूँ आप आलन कहा हूँ अभी तो निर्न आया भी नहीं दूसरी बात, आप एक आपको जब ये कह रहे हैं कि सब कुछ हमारा है, हिंदु धरम का है, हमने सबूत भी जिए, तथे भी जिए, राम राम चंदर जी पैदा भ मोद्य फैसला सुनाते हैं, ऐसा तो नहीं है, आपको धारिया रखना चाहिए नहाए के देवता के उपर, आप धारिया भी नहीं रख रहे हैं, दूसरी बात, ये सारी चीजे चुनाव के समय ही क्यों आताती हैं, क्यों वोटरों को बहकाना है, तो आपको जीर में एक समझना चाहिए देश के सभी लोगों को, अगर चुनाव के वक्त ही जिक्र हो रहा है, मंदिर और मजजित का, और अगर एक दूसरे को डराया जा रहा है, तो समझ लीजिए कि इनकी नियत में खोट है, ये सिर्फ वोट के लिए सब कुछ कर रहा है, बहुत शुक्रिया, द लेकिन आम लोग को जाकरिक होने की जरूरत है कि चुनाव के वक्त ही ऐसे मुद्धे क्यों लेकर आते हैं, विकास के नाम पर या विकास को लेकर क्यों नहीं राज़िती होती है, दरसल इन सब को उसको लेकर जबाब देना होता है, और किसी ने विकास को लेकर काम गंभीर से या संजीद्गी से नहीं किया खास कारकरम में इतना ही ताजा तरीन खबरों के लिए देखते हैं टीवी एंडेट नमस्कार